हेलो दोस्तों देखिए आप भी मैं कहा हूँ अभी मैं एक ऐसी नोधी में हूँ जो किया आता है सिक्किम से और यह नोधी जो है ना दोस्तों यह नोधी अपना पांच मिनिट के पीस वो इसका जो बाव है वो अलग तरीके कर देता है क्योंकि आभी फिलाल मैं दिखा रहा ह अब यह मिट्री से 2-1 मिटल उचा यह पानी है और बीश मिश में जीरो भी हो जाता है और कभी कभी दो से चार पी वह पास पीट तक हाइड वो उपर आ जाता है दोस्तों दोस्तों देखिए यहां का आदमी लोग क्या से प्रॉसिंग करता है नदी को देखिए दोस्तों यह जो नदी है ना इसका पानी है बहुत टेजी से भागता है लेबल जिरो होने से भी पानी उतना हाइट में पर ना आने से फिर भी यह तेजी भागता है दोस्तों देख सकते हो और यहां का जो बाच्चो लेगे वो देखिए यहां से खेल रहा है कि इतना अच्छे जगा है दोस्तों अगर आप सिलीवूरी आते हो ना दोस्तों तो यहां आप अगर घुमने के लिए आओगी तो बहुत ही आच्छा सांदर जागा है दोस्तों यह नोदी का नाम है पानी उपर उठ जाता है पूरा ही उपर उठता है दोस्तों ठीक है और फिलाल पानी बहुत कम है क्योंकि सर्दी का मौसम है अभी फिर भी पानी का जो तेजी है नो बहुत ही है देख सकते दोस्तों कि देखिए दोस्तों और नीचे की तरफ जा रहा है पानी और दोस्तों यहां पहना कोई ब्रीज ब्रीज ब्राइक रहा कुछ नहीं है पॉस इनके लिए इसलिए आदमी लोगों को ऐसे क्रोस्ट करना पड़ता है देखिए आप लोग पर यहां का है ना यहां का एक ग्रामी नहीं चलें दोस्तों अब पहारी लखा का पहारी लखा से 10-15 किलमेटर दूरी है ठीक है अब देखिए इस तरीके से आदमी लोगों को क्रोसिंग करना पड़ता है हम पानी ही ना पानी थंडा दोस्तो है पिल्कूल यह झा सकते है दोस्तो हम लोग इस देखो न दोस्तो इतना पातर कंशी पहाली हिना पानी हे बहऊताए ओंडक होता है दोस्तो देखिए हैं ना कि इस पानी को हम कहा सकते हैं कुछ दिक्कर नहीं आगा दोस्तों पानी पीने में क्योंकि पहारी लोग ज्यादा तरीके से पानी पी लेते हैं दोस्तों क्योंकि इधर ना इधर कोई बोर्डिंग बगरा का कोई व्योस्तर नहीं है पानी पीने के लिए